नमस्कार दोस्तों, welcome to swing trade. इस वीडियो में हम बात करेंगे एस्ट्रल लिमिटेड स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में आज के दिन में देखेंगे तो इस हिसाब से ये स्टॉक में हमें कौन सा लेवल पे बाइंग करना चाहिए, अगर बाइंग करना चाहिए तो क्यों बाइंग करना चाहिए, उसका टारगेट क्या मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर किसी के पोर्टफोलियो में स्टॉक है तो उनको आगे के लिए क्या करके चलना चाहिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे। फ्रेंड्स ये जो वीडियो है ये एक एजुकेशनल पर्पज के लिए वीडियो है, इसमें कोई बाइंग एंड सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करूंगा, आप अगर इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल बटन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया हूँ फ्रेंड्स, वो वीडियो जाके जरूर आपको देखना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे मैंने एक रियल एग्जाम्पल भी दिया हूँ कि आज के दिन में एक क्वेरी आया था, एक सर जी का एक कमेंट्स आया था, एक क्वेरी आया था, उनके साथ में मेरा बात भी हुआ, एक बंसल पॉलीमर कंपनी के बारे में डिस्कशन हुआ, तो वो स्टॉक में उनको का-, काफ़ी एक एक्सपोजर लेके रखे हुए हैं, तो उनको बहुत बड़ा लॉस हुआ है, ठीक है। वो एग्जाम्पल से काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। बहुत सारे फ्रेंड्स का ऐसा ही मतलब एक एग्जाम्पल है, उसमें से आप बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। लेकिन Stock Market से कभी भी आप अगर लालच का चक्कर में रहेंगे तो आपको बहुत बड़ा नुकसान भी कभी-कभी झेलना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए आपको हमेशा कोई भी स्टॉक अगर बाइंग करेंगे तो उसमें रिस्क रिवार्ड रेशियो भी चेक करना बहुत जरूरी है। स्टॉक को हमेशा एक डीप में बाई करना है और ऑल टाइम हाई के पास में स्टॉक को सेल करना है। कभी-कभी क्या होता है, ऑल टाइम हाई के पास में जब ब्रेकआउट बताया जाता है उस टाइम पे ही काफ़ी सारे फ्रेंड्स वहाँ पे एंट्री लेते हैं, उनको बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है, ठीक है। और कभी भी कोई भी स्टॉक का पास्ट रिकॉर्ड को देख के हम जज नहीं कर सकते हैं। पास्ट एक साल में अगर स्टॉक ने 2 गुना हो गया है, 5 गुना हो गया है, ऐसा जरूरी नहीं कि अभी से एक साल के बाद में वो भी 5 गुना आपको मल्टीपल रिटर्न दे देगा, ठीक है। इतना बड़ा लालच भी कभी Stock Market में आपको रखना नहीं चाहिए। मैं हमेशा एक्सपेक्टेशन रखता हूँ थर्टी टू फोर्टी परसेंट, मुझे तो थर्टी परसेंट तो जरूर मिल ही जाता है, ठीक है। अगर आपको Stock Market में अगर थर्टी परसेंट भी अगर आप गेन नहीं कर पा रहे हैं या तो फिर ट्वेंटी परसेंट भी गेन नहीं कर पा रहे हैं, अगर long term investment करेंगे, अच्छा स्टॉक को लेके चलेंगे तो ट्वेंटी परसेंट तो जरूर मिल ही जाता है। अगर swing trade आप करेंगे थर्टी टू फोर्टी परसेंट तो जरूर आपको गेन हो सकता है। लेकिन फिर भी आपको कुछ सवाल है तो आप मेरे साथ में व्हाट्सअप में जरूर जुड़ सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर डिस्प्ले किया हुआ है, तो इस नंबर पे आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए ना दोस्तों, अभी जो Stock Market में जिस हिसाब से काफ़ी सारा स्टॉक है जो कि बहुत नीचे आ चुका है, तो उसमें देखिए आपका जो स्टॉक आपने लिया हुआ है वो फंडामेंटली स्ट्रांग है कि नहीं। अगर फंडामेंटली स्ट्रांग नहीं है तो स्टॉक को इमीडिएटली स्विच करके एक बढ़िया सा स्टॉक ले लीजिए। अभी बहुत सारा Multibagger स्टॉक है जो कि बहुत अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे मिल रहा है, वो स्टॉक को अगर लेंगे तो आपको टारगेट बहुत जल्दी अचीव हो जाएगा, ठीक है। तो आपको अभी स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो को मॉडिफिकेशन करना बहुत जरूरी है। अगर आपने फंडामेंटली स्ट्रांग स्टॉक रखे हुए हैं तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आप Stock Market में बहुत काफ़ी दिन से पुराना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपको मुझे कोई बताने की जरूरत नहीं, आप तो पूरा एक्सपीरियंस वाले होंगे। लेकिन जो भी नया भाई लोग जुड़े हुए हैं Stock Market में, उनको अगर ऐसा कुछ करना है तो आप जरूर पोर्टफोलियो को जरूर रिस्ट्रक्शन कर सकते हैं। अगर कुछ तकलीफ है तो आप मेरे से जरूर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे अस्ट्रल पर अस्ट्रल लिमिटेड कंपनी के बारे में, ये एक लार्ज कैप स्टॉक है जो कि 39,000 करोड़ का मार्केट कैप है। ये कंपनी करती क्या है पहले हमें वो चीज़ समझना पड़ेगा। फ्रेंड्स, अगर हम देखेंगे अस्ट्रल में ये प्लम्बिंग एंड पाइप फिटिंग्स बनाते हैं, ठीक है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे वाटर टैंक भी बनाते हैं, उसके साथ में सरफेस एंड ड्रेनेज सिस्टम भी बनाते हैं। यहाँ पे पाइप वगैरह भी है जो कि ड्रेनेज सिस्टम बनाते हैं, उसके साथ में फिटिंग्स जो होता है और उसी के साथ में उनका अब अगर देखेंगे इन, इनका आदेशिप भी होता है, क्योंकि फिटिंग्स को ज्वाइन करने के लिए आदेशिप भी इनका खुद का होता है। तो ये बेसिकली जो प्लम्बिंग सेक्शन की कंपनी है उसके साथ में है वाटर ड्रेनेज टैंक वगैरह भी बनाते हैं और यहाँ पे पाइप्स वगैरह बनाते हैं। तो अगर आप जाएंगे इसका ये कंपनी का अगर बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए कंपनी जो है यहाँ पे 39,000 करोड़ का मार्केट कैप है। कंपनी का पी अभी भी 75 पे चल रहा है, जबकि स्टॉक में एक 600 पॉइंट का करेक्शन हो चुका है, मतलब 600 रुपये का स्टॉक में करेक्शन हो चुका है। जब भी, भी अभी ये स्टॉक 75 स्टॉक पी पे चल रहा है, क्योंकि ये प्रीमियम मतलब एक क्वालिटी स्टॉक है। जब क्वालिटी स्टॉक होता है ना तो वहाँ पे हमेशा प्रीमियम में ही ट्रेडिंग होता है। अगर आरओसी के बारे में बात करेंगे यहाँ पे 29% का आरओसी है, और अगर प्रमोटर प्लेज के बारे में बात करेंगे जीरो परसेंटेज प्लेज है, और प्रमोटर होल्डिंग देखिए 55.7% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। अगर हम बात करेंगे ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, 0.04% का डेट है, इतना ज़्यादा डेट नहीं है कंपनी के ऊपर। अगर कंपनी में डिविडेंड यील्ड देखेंगे तो ये डिविडेंड यील्ड इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं देता है, लेकिन हाई ग्रोथ स्टॉक है, ठीक है। अगर कंपनी का अगर हम 10 साल का ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे, 10 साल में इतना बड़ा गिरावट के बावजूद भी यहाँ पे 56% का सीएजीआर रिटर्न दिया है। यहाँ पे 5 इयर्स में 48% का सीएजीआर रिटर्न दिया है स्टॉक ने। अगर हम इसका क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो सेल्स हुआ है 1099 करोड़ का सेल्स हुआ है। पिछला क्वार्टर में तो सेल्स तो बढ़िया हुआ है, लेकिन अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पे जरूर डिक्लाइन नजर आ रहा है। यहाँ पे लास्ट सितंबर क्वार्टर में ग्यारह सौ चौवन करोड़ का सेल्स देखने को मिला था, अभी का दिसंबर क्वार्टर में 1099 करोड़ का सेल्स देखने को मिल रहा है। तो छोटा सा अभी गिरावट देखने को मिल रहा है जो कि फ्लैट रिजल्ट है। अगर हम ईयर ऑन ईयर के बारे में बात करेंगे यहाँ पे ग्रोथ नजर आ रहा है, लेकिन अगर हम यहाँ पे प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे प्रॉफिट भी वैसे ही क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो डिक्लाइन आ रहा है। अगर हम ईयर ऑन ईयर के बारे में बात करेंगे तो फ्लैट रहा है, 123 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था, अभी 127 करोड़ का ओनली प्रॉफिट है। लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम बात करेंगे नेट प्रॉफिट के बारे में, यहाँ पे 517 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट है। अगर सेल्स के बारे में बात करेंगे 4081 करोड़ का सेल्स है जो कि सबसे हाईएस्ट है लास्ट चार क्वार्टर में। तो इस हिसाब से अगर प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे फंडामेंटली कंपनी बहुत बढ़िया सा ग्रोथ नजर आया है जो कि लास्ट 10-15 साल से, तो कंपनी बहुत बेहतरीन कंपनी है। तो अगर हम यहाँ पे बैलेंस शीट आके देखते हैं, यहाँ पे 2010 को 106 करोड़ का बैलेंस शीट में रिजर्व था, अभी अगर देखते हैं यहाँ पे 2074 करोड़ का रिजर्व देखने को मिल रहा है। तो बहुत बढ़िया सा इंप्रूवमेंट रिजर्व में भी देखने को मिला है। कंपनी बहुत बढ़िया सा हाई ग्रोथ स्टॉक भी है। अगर हम यहाँ पे प्रमोटर के होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे प्रमोटर के पास में तो 55% का होल्डिंग है। उसके साथ में अगर आप देखेंगे यहाँ पे एफआई के पास में एक जबरदस्त होल्डिंग है जो कि 19.85% का एफआई के पास में होल्डिंग है।
और यहाँ पे है ये डीआई के पास में 11.62 परसेंटेज का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 12 परसेंटेज का होल्डिंग है फ्रेंड्स। अगर आज का दिन का अगर स्टॉक में कारोबार देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे यहाँ पे देखिए 57 परसेंटेज का यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है। तो अगर हम देखेंगे तो कंपनी में six lakh eighty seven thousand quantity यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है। यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है three lakh ninety two thousand quantity यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, जो कि एक बहुत बढ़िया डिलीवरी देखने को मिला है, जो कि फिफ्टी सेवन परसेंटेज का डिलीवरी है फ्रेंड्स। और एक एक चीज़ बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, ये जो स्टॉक है ना, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इनका जो ब्रांड एम्बेसडर है, ये जो है यहाँ पे astral astral लिमिटेड के बारे में अगर आप देखेंगे तो इनका जो ब्रांड एम्बेसडर है यहाँ पे रणबीर सिंह जी है, जो कि ब्रांड एम्बेसडर। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी का कारोबार कहाँ पे होता है और रेवेन्यू कहाँ पे आता है, वो हमें मेन पॉइंट देखना पड़ेगा फ्रेंड्स। आप अगर यहाँ पे आके रीड मोर में देखते हैं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कंपनी का पाइपिंग डिवीजन से 77 परसेंटेज का रेवेन्यू आता है, ठीक है, जो कि पाइपिंग डिवीजन से। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे आदेसिव डिवीजन से आता है 23 परसेंटेज का रेवेन्यू आता है आदेसिव डिवीजन से। और कंपनी का प्रेजेंस कहाँ पे है अगर हम देखते हैं, यहाँ पे कंपनी का जो प्रेजेंस है यहाँ पे इंडिया में है और यहाँ पे यूएसए में है, यूके में भी है और केनिया में भी है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे यहाँ पे इंटरनेशनल बिजनेस के बारे में, यहाँ पे इंटरनेशनल बिजनेस में नाइन परसेंटेज का रेवेन्यू आता है, ठीक है। तो इसी हिसाब से आप अगर यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर भी देखेंगे तो ब्रांड का जो प्रमोशन है यहाँ पे बॉलीवुड एक्टर जो यहाँ पे रणबीर सिंह यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर है। फ्रेंड्स, फंडामेंटली कंपनी बहुत बढ़िया है, लेकिन हमें कौन सा प्राइस पे लेना है ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज होता है, ठीक है। सारे एनालिसिस होने के बाद में एक कौन सा पॉइंट पे हमें बाय करना है और कहाँ तक का हमें टारगेट लेके चलना है बहुत जरूरी है, ठीक है। अगर आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में अगर ऐसे स्टॉक को रखेंगे तो आपको फंडामेंटल एनालिसिस देखना बहुत जरूरी है, उसके साथ में स्टॉक को कौन सा पॉइंट पे बाय करना है वो भी जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे ये स्टॉक में इसका मेजर सपोर्ट क्या है फ्रेंड्स, अगर हम देखेंगे तो इसका दो पॉइंट निकल करके आता है। पहले मैंने काफ़ी दिन पहले वीडियो बनाया था, वहीं पे मैंने मार्क किया हुआ था, जो कि ये मेजर मेजर एक है सपोर्ट है, ठीक है। तो उसी सपोर्ट पे स्टॉक ऑलरेडी चल रहा है, ठीक है। तो यहीं पे उसी सपोर्ट के पास में है। अभी अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो बिंदास अभी ये स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं, ठीक है। अभी ऐसा ही टाइम पे होता है जो कि ग्रेट स्टॉक होता है, 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आता है, तब भी हमें बाय करना है। कभी ना कभी मैं आपको बोला ना, कभी ना कभी तो stock 200 day moving average के पास में आएगा, उसी टाइम पे हमें बाय कर लेना है। इतना हमें सोचना नहीं है। अगर हम लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में कोई भी स्टॉक लेके चलते हैं, हमें इतना ज़्यादा सोचने का जरूरत नहीं है। 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ गया, उसी टाइम पे हमें बाय कर लेना है, ठीक है। अगर आप ये स्टॉक बोलेंगे कि अगर 200 डे मूविंग एवरेज के पास में बाय करना है, यहाँ पे तो हम बाय कर लिए होते, उसके बाद में Stock Market तो गिर गया, तो हम क्या करते? कुछ नहीं है, सिंपल है, हमें होल्ड करके चलना है। हम तो कोई यहाँ पे बोरोइंग मनी से तो Stock Market इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं ना। हमेशा मैं आपको बोलता हूँ, हमारे पास में जो सरप्लस मनी है उसी को ही हम Stock Market में इन्वेस्टमेंट करेंगे, swing trade करेंगे।
तो उसको होल्ड करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे यहाँ पे बाई कर लिए, स्टॉक को होल्ड कर लिए, स्टॉक कितना परसेंट नीचे गया था, स्टॉक यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थर्टी वन परसेंटेज नीचे गया था। पूरा मार्केट जब नीचे गया था हमारा स्टॉक भी नीचे गया था, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हमारे पास में और भी मनी है तो वहाँ पे हम यहाँ पे एवरेजिंग भी कर सकते थे। उसके बाद में देखिए इसका टारगेट अचीव हुआ कि नहीं स्टॉक, फिर उसके बाद में अभी तक भी टू हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के पास में नहीं आया था, तो अभी फिर मौका दे रहा है, अभी हमें एंट्री लेना है, ठीक है। इस जगह पे एंट्री लेके चल सकते हैं। और इसका जो मेजर सपोर्ट है ना फ्रेंड्स, यहाँ पे एक मेजर सपोर्ट है, ये भी आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे एक पॉइंट आप इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, ठीक है, जो कि यहाँ पे एक पॉइंट चल रहा है, तो इसी हिसाब से यहीं पे आप बाई कर लीजिए एक पॉइंट के हिसाब से। और एक मेजर सपोर्ट है यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, ये मेजर सपोर्ट के पास में आपको जरूर एक बार ध्यान देना है, ठीक है। तो ये तो एक मेजर सपोर्ट है। तो यहाँ पे अगर स्टॉक यहाँ से कभी अगर काफी गिरावट होता है, बहुत ज्यादा मार्केट में अगर करेक्शन चलता है, हो सकता है स्टॉक यहाँ तक आ जाए, ठीक है। अगर बहुत ज्यादा गिरावट होता है स्टॉक यहाँ तक आ सकता है, ठीक है। अगर यहाँ तक का हम देखेंगे कितना परसेंटेज का गिरावट है, एटीन परसेंटेज का है, लेकिन वो वर्स्ट केस में ऐसा नहीं कि इमीडिएटली आपको मिल जाएगा। अगर Stock Market में भारी गिरावट होता है तो उस टाइम पे हो सकता है स्टॉक यहाँ तक आ जाए, लेकिन अभी अगर आप बोलें कि नहीं जब तक यहाँ तक नहीं आया स्टॉक को हम इन्वेस्ट नहीं करेंगे, तो फिर ऐसा होगा तो फिर हमारा हाथ से भी निकल भी सकता है। अगर आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में इसको लेना चाहते हैं तो ये पॉइंट पे लेके चल सकते हैं। यहाँ पे सपोज आपने पाँच शेयर ले लिया तो उसके बाद में अगर यहाँ तक आता है फिर स्टॉक, यहाँ पे भी और फाइव फाइव या टेन यहाँ पे क्वांटिटी लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, आपका एवरेजिंग भी बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। ये एक पॉइंट है। और दूसरा पॉइंट देखेंगे स्टॉक कितना परसेंट तक गिरता है। अभी अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का गिरावट हुआ है अभी तक का, अभी देखिए ये स्टॉक में ऑलरेडी ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का गिरावट हो चुका है, ठीक है। पहले देखेंगे पहले के डाटा के हिसाब से ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का गिरावट हुआ है इससे पहले। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का गिरावट हुआ है, सत्ताईस परसेंटेज का हुआ है। अभी देखिए अभी कितना परसेंटेज हुआ है, ट्वेंटी थ्री, मतलब फोर परसेंटेज और गिर सकता है, ठीक है। जो हमारा रिस्क है फोर परसेंटेज का हम रिस्क है। अभी यहाँ पे कोरोना में देखेंगे, कोरोना में कितना परसेंटेज यहाँ पे करेक्शन हुआ था। अगर कोरोना में देखेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थर्टी नाइन फोर्टी परसेंटेज का करेक्शन हुआ था, ठीक है। उसके बाद में फिर से ऑल टाइम हाई अचीव किया ना, तो इसका पास्ट रिकॉर्ड का अगर आप चेक करेंगे, ये स्टॉक में ऐसे ही कभी-कभी गिरता है, जब गिरता है बीस तीस परसेंट जरूर गिरता है, उसके बाद में फिर से ऑल टाइम हाई अचीव करता है। यहाँ पे भी देखिए थर्टी परसेंट करेक्शन हुआ है, उसके बाद में फिर से स्टॉक ऑल टाइम हाई भी अचीव किया है। यहाँ पे भी एक बार देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए दो हज़ार उन्नीस सत्रह में यहाँ पे भी एक बार स्टॉक सत्ताईस परसेंट गिरा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी एक बार स्टॉक सत्ताईस परसेंट गिरा है, यहाँ पे देखिए कितना परसेंट, यहाँ पे तीस परसेंट गिरा है। तो मतलब ये स्टॉक में पहले से भी गिरावट हुआ है, ऐसा जरूरी नहीं कि नहीं हुआ है। यहाँ पे भी एक बार इकतीस परसेंट हुआ है, यहाँ पे भी एक बार सत्ताईस परसेंट हुआ है, यहाँ पे एक बार कोरोना के टाइम पे, सॉरी यहाँ पे नहीं, कोरोना नहीं था, यहाँ पे टू थाउजेंड एटीन में भी हुआ है जो कि थर्टी परसेंटेज, यहाँ पे कोरोना के टाइम पे भी हुआ है जो कि पेंडेमिक के टाइम में यहाँ पे फोर्टी परसेंटेज हुआ है। तो इस हिसाब से पहले से ट्रैक रिकॉर्ड भी है, इसका थर्टी टू फोर्टी परसेंट का करेक्शन हुआ है। तो इस हिसाब से हमें बिल्कुल पैनिक नहीं करना है। अगर किसी के पोर्टफोलियो में तो होल्ड कीजिए, अगर आपको फ्रेश बाइंग करना है तो अभी बाई करके चलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर यहाँ से थोड़ा सा स्टॉक अगर आपको पंद्रह बीस परसेंट और भी गिरता है, वहाँ से भी आप बाई करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप ओवर लेवल का इंतजार करेंगे, हो सकता है आपका पोर्टफोलियो में ये स्टॉक मिस हो सकता है। यहाँ पे फिफ्टी परसेंट इन्वेस्टमेंट कर लीजिए और फिफ्टी परसेंट नीचे गिरता है तो इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। अगर हम टारगेट की बात करेंगे तो हमें कितना परसेंटेज का टारगेट मिल सकता है फ्रेंड्स। अभी अगर आप बाई करके चलते हैं, आप ऑल टाइम हाई तक रख लीजिए स्टॉक को लेके। अगर ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक को रखते हैं तो यहाँ से लेके ऑल टाइम हाई तक कितना परसेंटेज का गेन है, थर्टी परसेंटेज का गेन है, ठीक है। आपको थर्टी परसेंटेज का गेन मिल सकता है, हो सकता है एक साल लगे। और हमारा एक्सपेक्टेशन भी वही है, थर्टी परसेंटेज का गेन हमारा एक्सपेक्टेशन है। एक साल में हमारा थर्टी परसेंट एक्सपेक्टेशन ये मीट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अच्छा अच्छा स्टॉक को बढ़िया से वैल्यूएशन पे लेके चलिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बढ़िया सा स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेंगे, Stock Market में बढ़िया सा गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई गलत स्टॉक है, मतलब फंडामेंटली वीक स्टॉक है, अच्छा सा स्टॉक नहीं है, तो आप इमीडिएटली टाइम है वो स्टॉक में से स्विच होकर एक बढ़िया सा स्टॉक को आपका पोर्टफोलियो में ले लीजिए, बढ़िया सा गेन आप उम्मीद कर सकते हैं। और आप हमेशा Stock Market में हंड्रेड परसेंट का गेन का पीछे मत जाइए, हमेशा आप एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम रखिए, थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट तक रखिए, थर्टी परसेंट तक रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अगर हंड्रेड परसेंट टू हंड्रेड परसेंट का लालच में आ जाएंगे तो आपको बहुत बड़ा नुकसान होगा, जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, ठीक है। और आपका पोर्टफोलियो को जरूर आप डाइवर्सिफिकेशन रखिए, तो उसी हिसाब से आपको बढ़िया सा गेन मिल सकता है friends. Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।